नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh। मैं हूं आपके साथ Sapna Pandey. आइए डालते हैं एक नजर उत्तराखंड uttarPradesh की खबरों पर। गंगोलीहाट से भाजपा प्रत्याशी फकीर राम टम्टा की दस हजार वोटों से हुई जीत, कार्यकर्ताओं ने किया मिष्ठान का वितरण। गंगोलीहाट से भाजपा प्रत्याशी फकीर राम टम्टा की दस हजार वोटों से जीत होने पर भाजपा कार्यकर्ताओं ने बेरीनाग और गंगोलीहाट में विजय जुलूस निकाला और आतिशबाजी कर मिष्ठान वितरित किया। इस मौके पर भाजपा के वरिष्ठ नेता महेश पंत ने कहा कि प्रदेश में भाजपा की लहर है, पूरे प्रदेश में भाजपा ऐतिहासिक जीत दर्ज की है, दूसरी बार लगातार भाजपा की सरकार बन रही है। बेरीनाग से प्रदीप मेहरा की रिपोर्ट।
मैं कहूँगा ये जीत जो हमारे सारे संगठन, भारतीय जनता पार्टी का संगठन है, संगठन के समस्त लोगों ने एक रूपता दिखा के श्री फकीराम जी को विजयी बनाने में अपना सारा योगदान दिया और भारतीय जनता पार्टी के इस कार्यक्रम में पूरे प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है और जय विकास जो भारतीय जनता पार्टी का नारा है कि हम विकास करेंगे और विकास की नीति को दोहराते हुए आज भारतीय जनता पार्टी दूसरी बार उत्तराखंड में सरकार बनाने जा रही है।
मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने राज्यपाल को सौंपा इस्तीफा, मंत्रिमंडल गठन होने तक रहेंगे कार्यवाहक सीएम। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने शुक्रवार को दोपहर राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह से भेंट कर मुख्यमंत्री पद से त्यागपत्र सौंपा है। पुष्कर सिंह धामी का इस्तीफा स्वीकार करते हुए राज्यपाल ने उनसे राज्य में नए मुख्यमंत्री की नियुक्ति होने एवं पदभार ग्रहण करने की अवधि तक कार्यवाहक मुख्यमंत्री बने रहने को कहा है। सीएम योगी आदित्यनाथ की जीत से उनके गांव में खुशी की लहर, पूरी हुई बहन की प्रार्थना। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की जीत के बाद उत्तराखंड में भी उनके पैतृक गांव में भी खुशी की लहर है। उनके स्वजनों में उत्साह का माहौल है। तो वहीं योगी आदित्यनाथ के घर में मां सावित्री देवी और अन्य स्वजन पूरे दिन टेलीविजन के सामने उत्तर प्रदेश के चुनाव का अपडेट लेते रहे हैं। तो वहीं उत्तर प्रदेश में फिर से योगी सरकार के बहुमत से आने के बाद पूरे गांव में खुशी से झूम रहा है। तो वहीं ग्रामीणों ने उनके घर पहुंचकर स्वजनों को गुलाल लगाकर खुशी मनाई है। उत्तरकाशी जिले की तीनों सीटों पर नए चेहरों के सिर सजा जीत का सेहरा, पुरोला और गंगोत्री विधानसभा में रहा मोदी फैक्टर का असर। उत्तरकाशी जिले की तीनों विधानसभा सीट वाले उत्तरकाशी जनपद में दो सीटों पर भाजपा और एक सीट पर निर्दलीय ने जीत दर्ज की है। इन तीनों सीटों पर जीत के एक तरह के समीकरण देखने को मिले, जिसमें सबसे बड़ा फैक्टर नए चेहरे का रहा। तो वहीं भाजपा ने नए चेहरे के रूप में सुरेश चौहान पर दांव खेला, जबकि कांग्रेस ने दो बार विधायक रहे विजयपाल सजवान को टिकट दिया।
जहां गंगोत्री में सुरेश चौहान को राष्ट्रीय पार्टी से नया चेहरा होने का फायदा मिला, जो कि पार्टी की जीत के रूप में प्रत्यक्ष दिखाई दिया। बुलेटिन में आज के लिए बस इतना ही। जाने से पहले एक संदेश, कोरोना संक्रमण अभी खत्म नहीं हुआ है, तो इससे बचे रहने के लिए समय पर वैक्सीन लगवाएं, मास्क पहनें, सामाजिक दूरी का ध्यान रखें और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए दैनिक भास्कर उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश।